नमस्कार मैं डॉक्टर रिशब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स इस समय कॉंटेक्ट करने की कोशिश करते हैं और मैं समय नहीं निकाल पाता हूँ मेरी कुछ अपनी मजबूरियां हैं तरहीं चलिए उस विशे पे बात करते हैं जिस विशे पे काफी जादा बच्चों ने मुझसे पूछ कर बुलत हकिसर वीडियो बनाई है क्यूंकि आपसे बात नहीं हो पाती है देखे अल्मूस कोचिंग्स ओवर हो चुकी हैं मेडिकल विंग की और समय है रिवीजन का और बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सफलता का साधन बताईए तो देखे बच्चों ऐसा है सफलता के साधन नहीं होते हैं सफलता को साध्य करने के लिए साधन के बारे में स्वयम सोचेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा देखे ये वो बात नहीं है कि दूसरों के तजर्बे से तजर्बा नहीं लिया जा सकता है लिया जा सकता है लेकिन देखे जो planning आप खुद से करते हैं वो बहुत अच्छी होती है दूसरों की planning से pressure जरूर ज़ादा हो जाता है लेकिन फिर भी मैंने कुछ सफलता के साधन आप लोगों के लिए जुटाएं है तो मैं share करना चाहूंगा और कोशिश करिएगा कि अगर आप follow कर पाएं तो करिएगा नहीं तो अपने सफलता के साधन बनाने की कोशिश करिएगा देखिए तरीका number one बहुत लोग कहते हैं planning की जरूरत है देखिए मैं यह नहीं कहरा planning की जरूरत नहीं है लेकिन planning और unplanning जरूरी है कितनी जरूरी है इसका पता होना जरूरी है plan की उई चीज़ें में unplanned चीज़ें को डालने की कोशिश मत करिए देखिए जैसे मैं आपको बहुत simple से example से बताने की कोशिश करूँगा देखिए सुभा आप जब coaching classes के लिए जाते होंगे तो आपने बहुत common ये mistake कर रखी होंगी आप जहात लोग पीछे बैठते हैं back benches देखिए back benches पर बैठने का मज़ा जरूर लीजिए लेकि back benches मत बनिएगा average student से अगर उपर आपको जाना है तो back benches से front पर आने की आपको बहुत जादा जरूरत है teacher जब पढ़ा रहा है 5 से 6 घंटे जब आपकी classes हैं तो कोशिश करिए planned way में उस teacher को सुनने की कोशिश करिए अब unplanned क्या हुआ फिर तो unplanned है उन 6 घंटों के बाद में 6 घंटों के बाद में जब आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं वो हो गई आपकी unplanned things बीच में classes के break जो आई वो भी हो गई unplanned आप हंसिए, खेलिए, दोस्तों से बातचीत करिए photos लीजिए, videos बनाईए, Facebook चलाईए, Instagram चलाईए कुछ भी करिए unplanned time में करिए, planned time में बिलकुल मत करिएगा planned time में ही दूसरी चीज़ जिसको आप बहुत असानी से success का साधन बना सकते हैं, यह जो gadgets है ना, gadgets, phones, tablets बहुत बड़ी बिमारी हैं, कोई मुझसे बूचे है, HIV जादा बिमारी है या gadget बिमारी है, मैं कहते हो, gadgets बहुत बड़ी बिमारी है HIV के लिए फिर भी हमारे पास में दवाईयां available हैं, इन gadgets के लिए हमारे पास कोई दवाई नहीं है, धीरे धीरे करकर हम इनके आदी होते जा रहे हैं और यह planned time में unplanned time का part ले करती हैं, दूर हो जाईए planned time में इनको खुद से दूर कर दीजिए, unplanned time में आप कुछ भी करिए वीडियो गेम केलनी है, वीडियो गेम केलनी है, यूट्यूब देखना है, यूट्यूब चलाए अपनी selfies कीचनी है, selfies कीचिए, कुछ भी करिए, boyfriend, girlfriend जिससे बात करनी है, करिए लेकिन unplanned time में देखिए, इसके बाद में सफलता का साथ दिन और क्या है आपके पास देखे, डॉक्टर बनने के लिए आप जाएंगे, और इंजिनियर बनने वाले लोगों से, कमर्स पढ़ने वाले लोगों से, इन लोगों से अगर आप बात करेंगे न, इन लोगों को अपनी दोस्ती में रखेंगे, तो ये आपको आपकी destination तक पहुँचने में help नहीं कर सकते हैं, देखे, दो लोगों की same सोच होगी, उन दोस्तों को ही दोस्त बनाने की कोशिश करिए, जो आपको उस destination तक पहुँचाने में आपकी को मदद कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, इसके बाद, देखे, मैं बहुत common, आप ऐसा न, सोचें कि मैं आपको बना कर रहा हूँ कि दोस्त मत बनाईए, इंजिनियर पढ़ने वाले, जो पढ़ाई करने वाले, कोचिंग लेने वाले, जो आपके दोस्त हैं, उनसे दोस्ती करनी चाहिए, जो दोस्त आपको उस destination तक पहुँचाने में आपकी help कर सकते हैं, या आपकी सोच के साथ में उनकी सोच मिलती है, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, HIV के बारे में, और दूसरा भी पढ़ाई करेगा, HIV के बारे में, तो दोनों एक दूसरे के points को share कर सकते हैं, इंजिनियरिंग वाले को कोई knowledge नहीं है, HIV के integral components के बारे में, शायद मेरी बात आपको समझा गी होगी, एक चीज और जिसके बारे में बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि सर, NCRT, NCRT, NCRT ही लोग कहते रहते हैं, NCRT कितनी important, मैंने का जी important है, बहुत जरूरी है, 60 से 70 प लेकिन NCRT की direct lines को भी याद करना बहुत मुश्किल है, इसलिए conceptual way में ही उन चीज़ों को याद करने की कोशिश करिए, teachers के साथ बैठिए, बहुत सारे MCQs करिए, daily basis के उपर अब कोशिश करिए कि 100 MCQs आपको करने ही करने हैं, plan बनाए, planned time में plan बनाए, unplanned time में नहीं उस समय मजे करिए, पूरी नींद लीजिए, खेलिए, कूदिए, टीवी देखिए, music सुनिए, कुछ भी करिए, मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये सब मत करिए, boyfriend मत बनाएए, girlfriend मत बनाएए, मेरे को इससे कोई रुकावट नहीं है, आप planed time का पूरा यूज करिए, कोशिश करिए, हमारे पास समय सिर्फ दो महीने का है, अगर मेरी बातों में आपको ऐसा लगे कि इसमें सफलता की कुणजी के कुछ सादन हो सकते हैं, तो इनको follow करिए, अगर नहीं है, सफलता के सादन खुछ से बनाएए, समय सीमित है, कोई र का समय मेरे पास नहीं होता है, बहुत जादा, आप मुझे messages कर दें, facebook पे contact कर दें, जब भी मुझे समय लगेगा, मैं आपको उन प्रशनों के उत्तर देने की कोशिश करूँगा, अगर बहुत जादा emergency हो, तो मुझे kindly phone कर लें, धन्यवाद